सुजाता पांडे, जो सवाल मैंने कांग्रेस से किया वही सवाल जो राजनीतिक दल इस नई व्यवस्था को बता रहे हैं कि लोकतंत्र का गला घुट जाएगा, केंद्रीकरण हो जाएगा आदि आदि, साजिश है, षड्यंत्र, क्या वो राजनीतिक दल सिद्धांततः ये फैसला क्यों नहीं कर पा रहे हैं कि भाई अगर इस व्यवस्था में चुनाव कराओगे तो हम चुनाव में भाग नहीं लेंगे?
नहीं, क्योंकि सिर्फ राजनीति कर
भाई मौलिक चीज तो फिर यही, अगर हम जिस चीज से सहमत नहीं, जैसे मैंने ईवीएम के लिए कहा था कि अगर ईवीएम आपको लगता है ठीक नहीं है तो ईवीएम के जरिए होने वाले चुनाव से बाहर रहिए, एक पार्टी तो चुनाव नहीं करा लेगी ना। सुजाता जी,
जी, अमिताभ जी, ये तभी होता है जब सिर्फ राजनीति करने के लिए हंगामा करना चाहते हैं, जिसके पीछे का तर्क बिल्कुल कुतर्क है। अभी मैं जो सपा के प्रवक्ता थे वो कह रहे थे कि 12,000 करोड़ में इलेक्शन होते हैं। नहीं, जो जिस 18,000 पन्नों पे अभी akhilesh yadav सवाल उठा रहे थे कि ये किस तरह की रिपोर्ट बनी होगी, उसको थोड़ा पढ़ लीजिए तो पता चला कि 12,000 करोड़ कोई खर्चा नहीं होता, खर्चा बचता है, बचता है।
अब 18,000 पन्ने कौन पढ़े?
तो ये आपको
नेता 18,000 पन्ने पढ़ेगा? भगवान का नाम लो
मैं वही कह रही हूँ कि बिना पढ़े जब आप उस पर सवाल उठाते हैं तो ऐसे ही कुतर्क करे जाते हैं। दूसरा, जो कांग्रेस के प्रवक्ता है, मेरा प्रोफाइल देखने से अच्छा होता है कि थोड़ा ड्राफ्ट पढ़ के आते हैं, अपनी हिस्ट्री जान के आते हैं, शायद थोड़ा सा श्रेय आप भी ले लेते हैं कि भाई ये तो मोदी ने किया, ये तो इंदिरा जी ने किया था, ये सारा कुछ तो हमारी कॉपी कर रहे हैं, तो शायद समय वहां बच जाता। यहाँ डिबेट में बैठे हैं, मुद्दों पे बात कीजिए। सबसे बड़ी बात तो यही है ना कि आखिर आपको दिक्कत क्या, जो मैंने पहले से कहा, आपको सैद्धांतिक रूप से प्रॉब्लम है। अगर सैद्धांतिक रूप से प्रॉब्लम है तो आपको अपने नेता, अपने पार्टी, अपने जो जिसको कहते हैं सबसे बड़ा डेमोक्रेट, नेहरू जी से बड़ा कोई नहीं हुआ, उनके समय से प्रॉब्लम है या फिर लाल बहादुर शास्त्री से प्रॉब्लम है, ये बताइए। उसके बाद आपको ये भी बताना होगा कि आपको किससे प्रॉब्लम है, कि क्या वो जो प्रशासनिक कार्यालयों में लगे हुए लोग जिनका काम है जनता का काम करना, क्योंकि जब जिस डेमोक्रेसी की आप दुहाई देते हैं, जो कहते हैं खतरे में आती है हर बार, वो उसी डेमोक्रेसी के केंद्र में होती है जनता, राजनीतिक पार्टियां नहीं। तो अगर जनता का काम बाधित होता है, जनता के पैसे बहाए जाते हैं, कहा जा, एक तो एस्टिमेट ये भी हमें आया है अमिताभ जी की 100 करोड़ पर सीट पे खर्चा हुआ है। अगर इस इलेक्शन की बात कर ले तो 1,35,000 करोड़ का खर्चा सिर्फ इस इलेक्शन में हुआ, और इससे सिर्फ बीजेपी तो किया नहीं है, इसमें सारी पार्टियां शामिल है। और ये सारा पैसा आया कहाँ से है, वो तो कुछ अंडर the table आया, और बाकी सरकारी खर्चा जो है वो जनता के खून पसीने की कमाई है।
जी।
तो जनता को ये पूछना पड़ेगा ना कि आखिर तुम क्यों, हमें बार बार बूथ पे क्यों जाना है, क्योंकि तुम्हारी चल जाए, क्योंकि तुम पोलराइज नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हें डर लगता है। नहीं, आज हमें ये सोचना होगा कि ये पैसा जो जनता का है, जो जनता की खून पसीने की कमाई है, जहां आप कहते हैं कि बेरोजगारी है, शिक्षा है, कुपोषण है, तो वो पैसा फ्रीबी की तरह नहीं आई है, वो वैसा आप लोक कल्याण योजनाओं की तरह आइए।
ठीक जी,
वो तभी होगा जब हर 3 महीने पे चुनाव नहीं होंगे, जब डिबेट पे हम बैठ के ये नहीं कहेंगे कि राहुल गांधी ने ये वक्तव्य दे दिया, तो भाजपा ने ये वक्तव्य दे दिया, तो सोनिया गांधी ने ये कह दिया। उसके अलावा हम बहुत सारी चीजों पर डिस्कशन कर सकते हैं जिसमें।
ठीक है सुजाता जी, ये भी एक अच्छा दृष्टिकोण है। मैं अशोक भाई के पास आऊंगा। अशोक जी, हम तो खैर उतना ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं कि सैद्धांतिक बात करें, हम तो मोटी मोटी व्यवहारिक बात जानते हैं गांव गांव जवार की। आजमगढ़ में जो एमपी के लिए जिसको अखिलेश जी तय करेंगे भाई तुम एमपी लड़ो, बोले अशोक यादव तुम इसमें विधानसभा लड़ो, ठीक, और फलाने तुम जिला पंचायत लड़ो और तुम चेयरमैन ही लड़ो, क्या वो चारों खुश हो जाएंगे कि भैया एक ही साथ करा दो? क्या वैसे सबको अलग अलग 10-10 करोड़ खर्च करना होगा और ये 20 करोड़ में पूरा चुनाव निपट जाएगा, 2-2 3-3 करोड़ का चंदा करके सब कर लेंगे। क्या नहीं भैया भी एक बार हेलीकॉप्टर से आएंगे तो एक ही बार का खर्चा लगेगा ना। मंच भी बनता है, उसमें भी वो स्विट्जरलैंड वाले फूल लगते हैं सबके, छोटे नेताओं का मामला तो है ना, बड़े नेताओं का, और सबके में लगते हैं नहीं, करोड़ करोड़ 2-2 करोड़ रुपया सब हम कर लग जाता है, फिर नगद बांटना पड़ता है, वो अलग है। मैं प्रैक्टिकल बात बता रहा हूं, ये मत कहिएगा ये कहां लिखा है, क्योंकि सबको मालूम है क्या कैसे चुनाव होता भैया। नहीं सर, ये इनोवा बलेरो लगानी पड़ती है क्या? तो लगानी पड़ती है, इसके बिना चुनाव होगा नहीं। लोकतंत्र अच्छा रहे चाहे खराब रहे, गांठ तो ढीली करनी पड़ेगी जेब। तो मैं ये कह रहा हूं सबको लाभ नहीं है इससे। अशोक जी
देखिए, आपने अच्छा एग्जाम्पल दिया और ये एग्जाम्पल मुझे लगता है कि थोड़ा सा ज्ञान अगर आप भाजपाइयों को भी दे देते तो मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि बात जी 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 देखिए, ये जो है अमिताभ जी, ये बार बार अडानी से कौन चंदा मांगेगा?
जी, उनने भी सुना होगा ये ज्ञान तो सबके लिए, उनने भी सुना होगा। जी जी
जैसे एक बार अगर इलेक्शन होता तो मोदी जी खड़े होंगे अडानी को वन नेशन वन डोनेशन, हमारे राष्ट्रपति जी ने इसी बात को लेकर के उन्होंने कहा था कि one nation one donation. Adani एक बार में दो चंदा यार, 5 साल के लिए छोड़ो, बार बार लेने में दिक्कत होती है, तुम्हें तमाम चीजें देनी पड़ती है उसके बदले। और उसके बाद एक बार चंदा मिला, एक बार मोदी जी एक मुद्दा सेट करेंगे पुलवामा टाइप का, और उसी मुद्दे पे सारा टिकट वितरण हो जाएगा, उसी मुद्दे पे जिला पंचायत से लेकर के सांसदी तक का सारा एजेंडा सेट हो जाएगा।
जी
और एक पैसे में जो है पूरा भाजपा चाह रही है कि हम पूरा हिंदुस्तान के रग रग पे गांव गांव में शासन करें। यही बात है, यही बात हम लोग समझाना चाहते हैं कि अगर एक बार मोदी जी ने झूठ बोला जनता से कि किसानों क्या है 2022 तक दोगुनी कर देंगे, 2 करोड़ रोजगार दे देंगे और ये कर देंगे, बहुत ही महंगाई की मार, अब की बार मोदी, ये सारी चीजें अमिताभ जी एक बार बोल के मोदी जी 5 साल के लिए छुप सकते हैं अपनी सत्ता के पीछे, लेकिन अगर राज्यों में उनकी सरकारें हैं, उन राज्यों में अगर मान लीजिए कहीं 1.5 साल पे चुनाव है, उनके वादा करने के बाद कहीं 2 साल पे चुनाव है, कहीं 3 साल पे चुनाव है, उन राज्यों पे भी तो उस कसौटी पे कसे जाएंगे ना मोदी जी कि भैया आपने तो कहा था किसानों की आय दोगुनी कर देंगे 2022 तक।
ठीक जी,
उन राज्यों में जनता उनको फिर खोजेगी, जनता बार्गेनिंग पावर दिखाएगी कि भैया आपने वादा पूरा नहीं किया मोदी जी। और ये मोदी जी चाहते हैं कि जनता के बीच बार बार कौन जाएगा, वो खुद ही मन की बात बेचारे सुनाते हैं, मन की बात कहाँ किसी की सुनते हैं, मन की बात तो सुनते नहीं है वो।
ठीक ठीक अशोक भाई, बिल्कुल ठीक बात है, आपने ठीक बात कही। इसमें एक बात जी जी
बस अमिताभ जी बस 5 सेकंड, वो कहते हैं कि हम मन की बात हमारी सुनो 5 साल के लिए, भाई हम बीच बीच में तुम्हारी सुनने नहीं आएंगे भैया, देखो एक बार हम वोट दे दो, हम झूठ बोले सच बोले, हम 5 साल राज करेंगे, ये नहीं चलेगा।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। akhilesh yadav की पार्टी जब ये कहती है तो उसको साथ में ये भी कहना चाहिए कि नेहरू की यही सोच थी। इतना साहस तो रखो, कांग्रेस से इतना ना डरो। क्या करेंगे राहुल गांधी, आपका क्या बिगाड़ लेंगे? यूपी अपना है, क्या कर लेंगे राहुल गांधी? डरो नहीं। कहो कि नेहरू भी ऐसा ही कर रहे थे, इसीलिए वो 5 साल मुंह छुप ताव देके नहीं, मुंह नहीं रखते थे, मतलब रंगबाजी 5 साल रखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने कहा सब चुनाव एक साथ कराओ। ये तो बोलो नहीं। और दूसरी बात, उनके पास अडानी होंगे, ठीक, आप सरकार में होते हैं तो आपके पास भी तो होते हैं, चाहे नोएडा वाले हो चाहे कानपुर वाले हो, नहीं। और जिसको धंधा करना वो आपके संपर्क में भी रहता है, तो आपको भी बार बार मांगने से अच्छा है एक ही बार में चुप आया, अपना झोला रखा, वो चल जाओ, क्या अंधेरे में अपना हो गया काम। यही कांग्रेस को भी हो जाएगा। डीके शिवकुमार से पूछो कि अच्छा है कि खराब है। <laughs> भैया वो तो जानते हैं ना कि पैसा कैसे इकट्ठा हो रहा है। अब आप कहोगे हम चंदा देने वालों को नाम दे देंगे, हमें तो 35 साल में सबका पता है कौन किसके यहां झोला छोड़ के आया, किसको चंदा नहीं मिल रहा, कौन अपना खेत बेच के राजनीति कर रहा है। अशोक बाबू दिल पे हाथ रख के बता दो। और जो अरबपति हो गए वो तो साइकिल पे चलने लायक नहीं थे, जनसेवा करते करते अरबपति नहीं हो गए। कहां से आया पैसा? उनका उद्योग धंधा चल रहा है। गजब बात। जिनके पांव में चप्पल नहीं थी उन्होंने अपने घर में जहाज उतारने लगे। वो गलत कह रहा हूं क्या? घर में ही ससुर हेलीकॉप्टर उतार दिया, वहीं हेलीपैड बनवा दिया, बोले कहां बाहर जाओ। क्या गजब बात है। और अशोक जी आप तो पुराने आदमी हो, पूर्वांचल के हो, पूर्वांचल का आदमी तो राजनीति को औरों से बेहतर समझता है। आपके इलाके में एक नहीं थे जो चूहा मार दवा बेचते थे साइकिल पे, बाद में जांच पड़ताल हुई तो पता लगा 10,000 करोड़ तो कब का क्रॉस हो गया। नहीं, कहां चक्कर पड़े हो महाराज, छोड़ो इन बातों में क्या रखा, क्या इन बातों में कुछ नहीं रखा, जनता सब जान रही है। क्या भाई, हमने देखा कि हमने और त्रिपाठी जी ने एक साथ जीवन शुरू किया, मैं अच्छी सर्विस में आ गया, तनख्वाह में, त्रिपाठी जी अभी जनसेवा ही कर रहे हैं, और अचानक से एक दिन पता लगा त्रिपाठी जी 2.5 करोड़ की गाड़ी में खुद है और 25 गाड़ियां पीछे, और बिल्कुल झमाझम हो गया, और फार्म हाउस और रेस्ट हाउस और गेस्ट हाउस और पेंट हाउस सारे हाउस हो गए। तो हमको समझ, हम बोल रहे हैं, हमें नहीं समझ में आता है समाज सेवा कहाँ हो रही है। और ये पैसा भैया अशोक जी, आप लोग इस बात से बड़ा करते कि चंदा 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 पर आज थोड़ा विस्तार हो जाए। ये पैसा कोई मास्टर नहीं देता, कोई किसान नहीं देता, कोई गरीब नहीं देता। वही 1% लोग हैं जिनको आप भी दूहते हो, ये भी दूहते हैं, ममता जी भी दूहती हैं, नीतीश बाबू भी दूहते हैं, और कर्नाटक में कांग्रेस भी दूहती है। नहीं त्रिपाठी जी गलत कहें तो तुरंत टोक देना। अरे गाय को दूहोगे कि सांड को दूह लोगे? सब लोटा लिए उसी गाय के पीछे लगे हो और बता रहे हैं, हम तो नाम बता देंगे भैया कानपुर से कौन आता था तब, और उनका काम क्या था। छोड़ो, जाने दो। इसलिए मैं कह रहा हूं ऐसे चक्करों में न पड़ो। ये राजनीति हो कैसे रही है, पैसा कहां से आ रहा भैया? जब हम सत्यनारायण कथा में, मरे में, जिए में, बिटिया के ब्याह में, लड़का के ब्याह में, ट्रेन बस तो छोड़ ही दो, वो तो गांधी जी के साथ ही विदा हो गया राजनीति से, train bus. Tripathi ji service flight भी नहीं, बोला गुड्डू अपना जहाज निकालो, बोले कहां जाना? बोले सत्यनारायण कथा है अशोक जी के यहां चलना है। क्या कहां से आ रहा है? यहां तो देहरादून भी जहाज से चले जाएं तो एक महीना लगता है यार, खर्चा ज्यादा हो गया। नहीं त्रिपाठी जी, ये कहां से आ रहा पैसा? कोई राज मजदूर मिस्त्री देने ना पैसा। इसलिए जनता जानती है, इसलिए मैं सबसे निवेदन करता हूं उतना हिपोक्रेसी नहीं करो यार कि दधीच बताओ अपने को कि हमने हड्डियां दान दे दी। मौज ले रहे हो सब लोग, तो ठीक है, जनता को निर्णय करने दीजिए। ओपी सिंह जी भाई मैं समझ रहा हूं वो कह रहे हैं अशोक भाई कि आप अचानक से सारे चुनाव जब एक साथ करा दोगे तो उस चुनाव के पूर्व संध्या पर आप कोई ऐसा मुद्दा अचानक से क्रिएट कर दोगे कि उससे ये लोग नहीं लड़ पाएंगे और सारी लहर आप अपने पक्ष में मोल्ड कर दोगे। मैं मूल बात ये समझ पाया, और उसका उदाहरण वो दे रहे हैं पुलवामा से।
देखिए अफ्ताब जी, एक देश एक चुनाव, ये अचानक इमरजेंसी, इंदिरा जी की इमरजेंसी की तरह देश में नहीं आया। भारतीय जनता पार्टी 2019 के घोषणा पत्र, 2024 के घोषणा पत्र में भी देश की जनता से वादा किया था कि हम इसे लाएंगे। और 15 अगस्त को, अभी ज्यादा दिन नहीं हुआ, एक महीना पहले 15 अगस्त को देश के संबोधन में देश के प्रधानमंत्री ने भी कहा था कि इस देश के लिए, इस भारत जैसे विशाल लोकतांत्रिक देश के लिए वन नेशन वन इलेक्शन जरूरी है। और यही कांग्रेस सहित विपक्षी दल के नेता जैसे राम मंदिर पर हमको तंज कसते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, वैसे एक देश एक चुनाव के मामले में भी कहते थे कि नहीं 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 नहीं, ये ला पाएगी नहीं। जैसे त्रिपाठी जी ने कहा कि अभी आने दो समय, चिराग और वो नीतीश बाबू और नायडू जी देखिए करते क्या है, 32 दलों ने समर्थन दिया है, आप 15 दल के वो विभूषित मत हो जो विरोध में कांग्रेस के साथ हो। तो वो तो ऐसा है कि हम लाए हैं तो ऐसे तो लाए नहीं है, हमने उस पर सबकी सहमति ली है, सहमति लेने के बाद इसको लाए हैं। और जहां तक बात चंदा की है अशोक यादव, 2017 के पहले प्रत्येक वर्ष 2003 से 2012 तक, 17 तक सैफई महोत्सव में 300 करोड़ खर्चा होता था। कहां गया सरकारी धन? वो चंदा से नहीं होता था, वो सरकारी धन से होता था। 17 के बाद कहां गया सैफई महोत्सव? और इसी प्रदेश में एक महारानी नोटों की माला, हीरे और चांदी की माला पहनती थी जन्मदिन पर, 2017 के बाद कहां गया? ये मौज मस्ती करने वाले आप लोग हो। हमारे यहाँ जब से जो प्रदेश और केंद्र की सरकार बनी है, हमने जनता से जो वादा किया वो उस वादे पर खरे उतरे हैं। तब 62 साल का रिकॉर्ड केंद्र में तोड़ा है और 37 साल का रिकॉर्ड प्रदेश में तोड़ा। और आपकी सोच को मैं दोनों हाथ से प्रणाम करता हूं अशोक यादव जी कि पुलवामा जैसी घटना हो जाएगी तो क्या करेंगे? अगर दुश्मन देश हमारे ऊपर अटैक करता है और आप उसको राजनीतिक स्वरूप देते हो, आप उसमें सेना से, आप उससे जो है क्या कहते हैं सबूत मांगते हो, और सेना को सबूत दी, सेना ने सबूत दिया, और आप उसको कर रहे पुलवामा जैसी घटना घट जाए, जैसे लगता है कोई चुनाव की सभा जैसी सभा हो जाए, आप पुलवामा को मामूली ले रहे हो। और हमने जवाब दिया है, पुलवामा का जवाब हमने दिया है। हम 26/11 की तरफ बधी हुई नहीं थी हमारी सरकार।